हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। कंप्यूटर अनुदेशक का जो आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे जिस भर्ती का, अब उसके फॉर्म भरे जा चुके हैं। लेकिन फॉर्म भरे जाने के बाद में बहुत से सवाल आपके मन में जो मैंने यहाँ पे एक एक चीज़ को कवर करने की कोशिश की, लेकिन मोस्टली जो क्वेश्चंस बनते हैं वो चीज़ें मैं यहाँ आपको शो कर रहा हूँ। उससे रिलेटेड कौन से क्वेश्चन आपके मन में है और आखिर आप इस भर्ती को पूरा होने तक आप कैसे अपने सपने को भी पूरा कर सकते हैं, वो सब कुछ इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा। फर्स्ट पॉइंट आपका है कि पेपर का लेवल क्या रहेगा, ये सबसे बड़ा सवाल आपके मन में है, क्योंकि एक उम्मीद वाली जॉब है ना, जो एक उम्मीद नहीं कर सकते तब ये वैकेंसी आई है और बड़ी शिद्दतों के बाद आपने लड़ झगड़ करके किस्मत से और सरकार से लड़ करके ये वैकेंसी को रेगुलर वैकेंसी के अंदर कन्वर्ट करवाया था। तो ये सपना कहीं आप चूक ना जाए। बेस्ट बुक कौन सी है जिसको लेकर के आप परेशान हो रहे हैं, जगह जगह जा कर के ढूंढ रहे हैं कि आप क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, ये मार्गदर्शन बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट की बात करूँ कि कौन सा सब्जेक्ट मजबूत रखना है, ये भी मेन पॉइंट है कि आप टेक्निकल नॉन टेक्निकल पार्ट के अंदर बड़े कंफ्यूज है कि आपको कैसे क्या पढ़ना है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। इसी के साथ में कौन सी गलतियाँ आपको बिल्कुल नहीं करनी है जो आप अपने ड्रीम को अचीव करने के लिए पीछे हट जाए, ऐसा कभी ना हो। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ कि एक्स्ट्रा टिप्स जो कि सिलेक्शन आपको देंगी उनको लेकर के बात करने वाला हूँ। इससे पहले मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दूँ कि आपके मन में एक डर सता रहा है कि आखिर कितने फॉर्म लगाए गए होंगे। देखिए सात मार्च तक इसके जो फॉर्म की जो डिटेल थी वो एक लाख सत्तर हज़ार समथिंग आपको बताए गए थे, लेकिन दो दिन के अंदर लास्ट में जा कर के बच्चे इतने सीरियस हो जाते हैं कि चलो फॉर्म तो लगा देते हैं। तो एक एक पॉइंट को समझिएगा, एक लाख सत्तर हज़ार ही सात मार्च तक थे। उसके बाद में जो आंकड़े आ रहे हैं ये आ रहे थे कि दो लाख कोई अट्ठावन हज़ार बता रहा था, कोई दो लाख पचास हज़ार। में राउंड फिगर में बात कर लेता हूँ कि दो लाख साठ हज़ार इसके अंदर फॉर्म लगे हैं। ध्यान से समझिएगा, इन पॉइंट्स पे आने से पहले ये आपके मन का जो वहम, जो डर है ना, वो दूर करना बहुत ज़रूरी है। दो लाख साठ हज़ार के अंदर आपको अच्छे से पता है कि इसके अंदर दस हज़ार के मुकाबले जो फॉर्म लगे हैं ना वो ना के बराबर है, क्योंकि आपको पता है कि राजस्थान की जितनी वैकेंसी में अगर दस पोस्ट भी निकलती है ना लाडलो, तो आपको पता है कि वहाँ पे भी लाखों फॉर्म भर जाते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है कि दस हज़ार पोस्ट पे इतने से फॉर्म भरे गए। अब आपकी टेंशन दूर करने वाला हूँ, वो क्यों दो लाख साठ हज़ार आपको लग रहा है कि इतने फॉर्म भर गए, क्योंकि जो एग्जाम देता है उसके लिए तो ये भी ज़्यादा है, तो उसको समझिएगा। दो लाख साठ हज़ार में से आप ये मान करके चलिए कि एटी थाउजेंड जो है, ध्यान से समझिएगा, एटी थाउजेंड वो हैं जिन्होंने डिप्लोमा जो भी कर रखा था कंप्यूटर से रिलेटेड, उन्होंने फॉर्म अप्लाई किया है। ध्यान से समझिएगा इस बात को, जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा था पी जी डी सी या कुछ भी करके। अब आपको पता है जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा था, कई बच्चों ने उस चीज़ को पढ़ करके कर रखा था, कईयों ने जो एक डिस्टेंस से करते हैं ना एक तरीके से कि उन्हें पता ही नहीं, बस डिप्लोमा कर लिया। हो सकता है ये किसी को बुरा लगे, लेकिन ये सच है, आप भी समझते हो और आपसे रिलेट भी इसमें मैं इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो के अंत तक जरूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पे अगर मैं नॉर्मली अस्सी हज़ार को भी पीछे लेके चलता हूँ तो ध्यान से समझ लीजिएगा, मेरे पास बच्चे कितने बचते हैं, एक लाख अस्सी हज़ार। ठीक है, ध्यान से समझ लीजिएगा, एक लाख अस्सी हज़ार में कितना कंपटीशन है उस चीज़ को समझ लीजिएगा। ये अस्सी हज़ार वाले कैसे अपने गोल को अचीव कर सकते हैं वो सब कुछ आपको बताने वाला हूँ।
इनमें से अगर मैं टोटली बात करूँ दो लाख साठ हज़ार की, तो आपको पता है कि अटेंडेंस राजस्थान में कितनी रहती है और जो फॉर्म भरे हैं वो ऑलरेडी किसी न किसी जॉब में भी लग चुके होंगे या लग जाएंगे जब तक ये कंप्लीट होगा ये प्रोसेस। तो ध्यान से समझ लीजिएगा, दो लाख साठ हज़ार में अगर मैं यहाँ पे ध्यान से समझ लीजिएगा, अगर सेवेंटी परसेंट भी अटेंडेंस की बात करता हूँ, ध्यान से समझ लीजिएगा, तो इसके अंदर राउंड फिगर के अंदर एग्जाम कितने लोग देंगे, ध्यान से समझ लीजिएगा, एक लाख चौरासी हज़ार समथिंग लोग हैं वो इसकी एग्जाम देंगे। एक एक पॉइंट को समझिएगा, एक लाख चौरासी हज़ार के अंदर सीरियस बंदे कितने होंगे, एग्जाम देना बड़ी बात है, सिलेक्शन देना बड़ी बात है। इनके अंदर मैं नॉर्मली भी बात करूँ ना, एक लाख चौरासी हज़ार में से ये बाकी के जो अस्सी हज़ार के जो डेटा थे वो तो ऑलरेडी हट चुके, मैं इनको नहीं हटा रहा हूँ, जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है वो इसी में शामिल है। लेकिन जो नॉन सीरियस कैटेगरी जिन्होंने एग्जाम ही नहीं दिया दो लाख साठ हज़ार में से, तो बच्चे कितने मेरे पास एक लाख चौरासी हज़ार। अब इनमें से मैं बात करूँ एक लाख चौरासी हज़ार में से भी ये मान करके चलिए कि इनमें से मिनिमम पचास हज़ार वो स्टूडेंट मान करके चलता हूँ मैं जिन्होंने कि डिप्लोमा के बेस पे फॉर्म अप्लाई किया था, ठीक है। और बाकी के जो कैंडिडेट जो कि इसको लेकर के ज़्यादा जिनका सब्जेक्ट है टेक्निकल पार्ट का, जैसे इंजीनियरिंग वाले एमसीए किया हुआ है, उन लोगों के लिए भी ये है। तो यहाँ पे अगर मैं राउंड फिगर में बात करूँ ना, तो टोटली अगर बात करूँ तो रियल जो कॉम्पिटिशन होगा ना, यहाँ पर मैं बात करूँ रियलिटी के अंदर, तो रियली जो कॉम्पिटिशन होगा वो अस्सी से नब्बे हज़ार बच्चे ऐसे होंगे जो कि सीरियस होकर के इस एग्जाम को देंगे, ठीक है, सीरियस होकर के एग्जाम देंगे। इस अस्सी से नब्बे हज़ार बच्चों के अंदर भी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल को लेकर के कन्फ्यूजन होगा कि वो कैसे क्या करे, कैसे पढ़े, ये सब कुछ मैं अब आपको आगे बताने वाला हूँ। इन डेटा को अच्छे से समझिएगा और जिन्होंने डिप्लोमा से फॉर्म भरा है उनके लिए टेक्निकल वाला पार्ट हार्ड होगा, इसलिए इस चीज़ को मैंने अलग से बताया, तो उसको समझिएगा। पहले पॉइंट की बात करूँ कि सर पेपर का लेवल क्या रहेगा, ध्यान से समझिएगा। पेपर के लेवल की बात करूँ, इससे पता है कि वैकेंसी पहले तो गवर्नमेंट का मनसा ही नहीं थी कि वो इस वैकेंसी को निकाले। क्या आपको लगता है कि दस हज़ार के दस हज़ार पूरे के पूरे पद भरे जाएंगे? मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, आज नोट डाउन कर लेना, हो सकता है किसी को बुरा भी लगे लेकिन नोट डाउन कर लेना, ये दस हज़ार पद पूरे के पूरे भरे ही नहीं जाएंगे, मुश्किल से पाँच से सात हज़ार पद ही भरे जाएंगे। ये बोल देंगे कि हमें बच्चे ही नहीं मिले, इतने क्वालिफाई ही नहीं कर पाए, ये रियल फैक्ट है, इसको नोट डाउन कर लेना। जिस दिन रिजल्ट आए पूरा का पूरा फाइनल हो, उस दिन मैं आपको ये चीज़ें बता दूंगा, क्योंकि सरकार इसको लेकर के जाने से पहले इसको दोबारा से भी जो पद बचेंगे उनको भी क्लियर करने की कोशिश करेगी। तो पहले इसको समझ लीजिएगा, इसी से आप अनुमान लगा सकते हो कि पेपर का लेवल क्या रहेगा। मैं आपको बता दूं, जो आपका टेक्निकल का पार्ट है ना, कई लोग मजाक में ले रहे हैं जिन्होंने डिप्लोमा करके फॉर्म भरा है, जिन्होंने जो भी आप इंजीनियरिंग करके एमसीए करके लग रहे, तो आपको ऐसा लग रहा है कि हमें टेक्निकल पार्ट तो हमारे बाएं हाथ का काम है क्योंकि हमारे पास डिप्लोमा है, हमने डिग्री कर रखी है। लेकिन लाट लो, उसके डेप्थ में आपको जाना पड़ेगा। टेक्निकल पार्ट जो है वो बहुत डेप्थ में आएगा। दूसरी बात भी बताने वाला हूँ, नॉन टेक्निकल का कैसे क्या रहना है, तो मैं आपको ये बता दूं कि पेपर का लेवल बहुत हाई लेवल का रहेगा, तो आपको प्रिपरेशन भी उसी लेवल से करनी होगी और ये मौका आपके हाथ से ना निकल जाए, इस चीज़ के ऊपर पूरा का पूरा कॉन्सेंट्रेशन आपको रखना होगा। नेक्स्ट की बात करूं कि बेस्ट बुक कौन सी होती है। देखिए बेस्ट बुक में बताने से पहले आपको टेक्निकल और नॉन टेक्निकल, आपको पता है कि इसके दो पेपर होंगे। टेक्निकल पार्ट वालों की मैं बात करूं तो टेक्निकल पार्ट वाले आपने अब तक जो अपनी बेसिक चीज़ें कवर की थी ना, आपको एक एक चीज़ बेसिक चीज़ें से जो आपको डिटेल सिलेबस दे रखा है उनको अपनी बुक से अगर आप कवर करेंगे ना, तो पहले उनको अपनी बुक से कवर कीजिए। जो टॉपिक आप टॉपिक वाइज देखिए, ठीक है, मैं यहाँ कोई प्रॉपर मार्केट वाली बुक ही बताने नहीं आया हूँ, आपको समझाने आया हूँ कि आपको कैसे क्या पढ़ना है। जो टॉपिक दे रखा है आपके सिलेबस में, आपने जो अब तक एमसीए किया है या फिर आपने इंजीनियरिंग की है, वो टॉपिक आपके आए होंगे कहीं ना कहीं। अगर आपने डिप्लोमा भी कर रखा है तो आपने कहीं ना कहीं वो टॉपिक पढ़े होंगे। उन टॉपिक्स को अपने लेवल पे क्लियर कीजिए। उसके बाद में अगर आपको बुक चाहिए तो सारी मिक्स वाली बुक मत रखिए। आपके जो जो टॉपिक है आपको जिस जिस बुक से मिलते हैं तो आपको मार्केट के अंदर मिल जाएगी। जैसे इसकी टेक्निकल पार्ट की बात करूँ तो चेवन प्रकाशन की बुक है, ठीक है, चेवन प्रकाशन की बुक है जो कि टेक्निकल पार्ट के लिए आपको मिल जाएगी। लेकिन उसके भरोसे ओनली मत रहना, एक दक्ष की भी आपको मार्केट के अंदर अवेलेबल है, लेकिन इनमें आपको सिर्फ ऊपर ऊपर की चीज़ें मिलेगी, जो बेसिक चीज़ें आपने पढ़ी हुई है वो ही ज़्यादा काम आएगी। तो खुद के जो नोट्स वगैरह कुछ चीज़ें बनती है उनको बनाइएगा, ये सबसे बेस्ट रहेगा। लेकिन आप बुक जानना चाह रहे हैं तो मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ। अब मेन पॉइंट आता है कि टेक्निकल पार्ट वाले टेक्निकल को कैसे भी समझ लेंगे, ठीक है, तो उनको लेकर के प्रॉब्लम आएगी कि सर सेकेंड पेपर को कैसे कवर करें। वो ही दूसरी बात, जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है, जिनके लिए टेक्निकल इतना ईजी नहीं है, वो नॉन टेक्निकल पार्ट को अच्छे से कर लेंगे, लेकिन टेक्निकल को कैसे करें, तो टेक्निकल के लिए मैंने आपको बता दिया। अब पॉइंट आता है नॉन टेक्निकल के अंदर बेस्ट बुक कौन सी। इसमें आपको पता है कि आपके लिए सब्जेक्ट क्या है, सबसे मेन है आपका राजस्थान जीके। ध्यान से समझ लीजिएगा, राजस्थान जीके और प्लस रीजनिंग, ठीक है, ये रीजनिंग मेन है, मैथ भी है लेकिन मैथ का इतना पार्ट नहीं है। लेकिन मैथ आप नॉर्मली आप लोगों ने अगर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो तो आपके लिए बड़ी बात नहीं होगी। ध्यान से समझिएगा राजस्थान जीके। अब यहाँ पे टेक्निकल वाले बंदों के लिए ये वाला पार्ट बहुत टफ होगा, तो इसको हम किस तरीके से पढ़ना है, या तो आपके पास कोई भी बुक होगी, आपको अपने जो टॉपिक दे रखे उनको उन बुक से पढ़ लीजिए, आपको अलग से बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। सीधी और क्लियर बात करता हूँ, जरूरी नहीं कि आप मार्केट से लो तभी पढ़ो। राजस्थान जीके की आपके पास अगर पुरानी कोई भी बुक हो उसके अंदर जो टॉपिक दे रखे हैं वो टॉपिक हैं वो आप इन बुक से कवर कर सकते हैं। इसके बाद में मेनली अगर आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट चाहिए, ध्यान दीजिएगा इसका लेवल कैसा हो सकता है। मैंने एक फ्री टेस्ट दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, एक बार उस टेस्ट को देख करके देखिएगा कि आपको लगेगा कि एक रियल में लेवल क्या होता है पेपर का। डिस्क्रिप्शन में लिंक एक बार जाके चेक कर लीजिएगा। मार्केट से आप बुक ले सकते हैं, इसके लिए जो भी आपको मिले, जो आपको पसंद हो, जो पब्लिकेशन दक्ष है, सिकवाल है, इनके बुक्स मिल जाएगी। या फिर इनका जो इंपॉर्टेंट जितने भी डेटा है ना, इनकी क्लास और इनकी पीडीएफ, ध्यान से समझिएगा, इनकी जो पीडीएफ इंपॉर्टेंट जितने भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, इनकी पीडीएफ मैंने ऐप के ऊपर प्रोवाइड करवा रखी है, जाकर के आप चेक कर सकते हैं। और इनकी क्लासेज है वो आपको यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हो जाएगी। अब इसके साथ में राजस्थान जीके के साथ में आपको सबसे मेन रोल क्या प्ले करेगा, करंट अफेयर। ध्यान से समझिएगा, करंट अफेयर आपका सबसे मेन रोल प्ले करेगा। आप सोच करके चलिए कि मिनिमम, ठीक है, 10 से 15 क्वेश्चन आपको करंट अफेयर के मिलेंगे। अच्छे से सोच करके चलिएगा, क्योंकि राजस्थान करंट अफेयर, ठीक है, 5 से 6 क्वेश्चन और बाकी आपको 7 से 8 क्वेश्चन नेशनल और इंटरनेशनल, तो इसको अभी से कवर करना है। इसको लेकर के आप मार्केट से काफ़ी बुक आपको अवेलेबल है, लेकिन इन सबका निचोड़ आप टाइम खराब नहीं करना चाहिए और सब कुछ आपको वन लाइनर में इंपॉर्टेंट डेटा चाहिए। तो पूरा का पूरा करंट अफेयर जब से अभी की आपकी वैकेंसी आई है, ये 2022 की और 21 के भी थोड़ा सा दो हज़ार महीने अगर अपन पीछे चलते हैं, यानी कि जुलाई अगस्त से या फिर अक्टूबर से इसका करंट अफेयर आपको ऐप के ऊपर अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप एग्जाम तक चलेंगे तब तक आपका अपडेट होता रहेगा, वैसे वैसे आपको चीज़ें मिलती रहेगी, वो जाके चेक कर सकते हो। राजस्थान जीके के अंदर आपको सबसे ज़्यादा आर्ट एंड कल्चर के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करना है, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर को बहुत अच्छे से लेकर के चलना है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा और आपके लिए ज़्यादा पढ़ना टफ भी नहीं होगा अगर आप उसको अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। इसके लिए मैं एक अलग से सीरीज चला रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है ना, पाँच पाँच दस दस मिनट के, वो आपको मिलते रहेंगे यूट्यूब के ऊपर। तो राजस्थान जीके के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा। रीजनिंग, जो अगर मैथ को अच्छे से जानते हैं उनके लिए रीजनिंग अलग बात तो नहीं होगी, लेकिन आप रीजनिंग को मैथ से कंपेयर करने की कोशिश मत कीजिए। रीजनिंग एक अलग चीज़ होती है, आपकी बौद्धिक क्षमता को जांचा जाता है। अगर आपको आती है तो अच्छी बात है, नहीं तो रीजनिंग की पूरी की पूरी क्लास है फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब के ऊपर सब कुछ प्लेलिस्ट बना रखी है, आपको अवेलेबल हो जाएगी। बारीकी से जीरो से हीरो सीरीज में मैंने रीजनिंग कंप्लीट करवा रखी है, तो आपको कहीं पर भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं, भटकने की ज़रूरत नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसकी पीडीएफ चाहिए तो वो आपको ऐप के ऊपर अवेलेबल हो जाएगी। इसके बाद में मैथ है, मैथ के नॉर्मल टॉपिक हैं, जैसे आपके आपने बेसिक तरीके से किए होंगे वो टॉपिक आपको यहाँ पे भी मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप सेकंड पार्ट को भी कवर कर सकते हैं। बेस्ट बुक के लिए आप अपने लेवल पे तैयारी कर सकते हैं, आपके घर पे भी ये बुक्स मिल जाएंगी, आप कर सकते हैं। नहीं मिलती है, मैंने इसका सोल्यूशन आपको बता दिया है। नेक्स्ट मैं बात कर रहा हूँ कि कौन सा सब्जेक्ट आपको मजबूत रखना है। देखिए ध्यान दीजिएगा, टेक्निकल पार्ट वाले ऐसे सोचेंगे कि हमें टेक्निकल बहुत अच्छे से आता है तो हमें तो सिर्फ नॉन टेक्निकल पढ़ना है, तो ये गलती मत करना। टेक्निकल में भी आप कई बार मात खा जाओगे क्योंकि पेपर का लेवल डेप्थ में होगा, तो आप उसको अच्छे से पढ़े, तो ये गलती मत करना, ठीक है। तो किस सब्जेक्ट पे ध्यान दें, टेक्निकल वाले ज़्यादा से ज़्यादा आपको नॉन टेक्निकल में भी नंबर मार्क्स आपको अच्छे से कवर करने हैं, तभी आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। और जो नॉन टेक्निकल वाले हैं, जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है, जिनका टेक्निकल पार्ट अच्छा नहीं है, वो सबसे ज़्यादा टेक्निकल पे ध्यान दें, लेकिन आपको दूसरे दोनों पेपर को इक्वल लेकर के चलना है, ये चीज़ मत भूलिएगा, ये चीज़ स्पेशल है। उसके बाद में कौन सी गलतियां बिल्कुल नहीं करनी है, आपको सबसे बड़ी ये गलती नहीं करनी है कि आप खुद को धुरंधर ना समझें, ठीक है, ये सबसे बड़ी बात है। वो कैसे सर, अगर आपने एमसीए कर रखा है, आपने मास्टर डिग्री ले रखी है, आपने बीटेक एमटेक है, तो आपको ऐसा लगता है कि टेक्निकल पार्ट तो मेरा क्लियर है और आप जाकर के नॉन टेक्निकल के लग जाएंगे और उसको देखेंगे मैं लास्ट के दस पंद्रह दिन में देख लूँगा तो भी मेरा हो जाएगा, ऐसी गलती मत करना। दूसरी बात, नॉन टेक्निकल वाले बंदे हैं जिनको टेक्निकल पार्ट अच्छे से नहीं आता, वो सोच रहे कि मैं नॉन टेक्निकल में अच्छे मार्क्स लेके आ जाऊंगा, टेक्निकल में देख लूँगा, तुक्के मार लूँगा या मार लूँगी, ये चीज़ पॉसिबल नहीं होगी। इस चक्कर में मत लीजिए, दोनों पेपर को बराबर का वेटेज दीजिएगा, ये ज़रूरी होगा। नेक्स्ट बात करता हूँ कि सर एक्स्ट्रा ऐसी कौन सी टिप है जो हमें सिलेक्शन देंगी। देखिए एक्स्ट्रा टिप ऐसी होगी कि आप जो टॉपिक पढ़ रहे हो, आप किसी भी सिलेबस को कवर कर रहे हो, ये ध्यान में रख करके चलें कि या तो ये वैकेंसी आएगी नहीं, अगर आ गई तो दोबारा आएगी तब ये सोचना कि ये वैकेंसी हमारे बच्चे देने लायक हो जाएंगे, क्योंकि हम अभी इस स्टेज पर पहुँच चुके हैं। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। स्पेशली आपको ध्यान देना है कि आपको टॉपिक वाइज स्टडी करनी, जो आपको टॉपिक दे रखा है उसको पहले क्लियर कीजिए, उसके बाद उसके क्वेश्चंस कीजिए, उस क्वेश्चंस को करने के बाद में आप अपनी गलती का अवलोकन कीजिए कि कहाँ पे आपकी गलती हो रही है। एक और चीज़, कई बच्चों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि वो अभी से मॉक टेस्ट देने लग जाते हैं। अभी मॉक टेस्ट मत देना, अगर आप मेरी बात मानते हो पहले अपने सिलेबस को कवर कीजिए। मॉक टेस्ट आपके एग्जाम के 10 से 15 दिन पहले आप दीजिए, 5-6 दिन में आप उस चीज़ को एनालिसिस कीजिए और उसके बाद जो कमी रहती है लास्ट के 10 दिनों के अंदर उसको कंप्लीट कीजिए। तो सबसे बड़ी गलती ये मत करना कि अभी आप मॉक टेस्ट देने लग जाओ, पहले अपने सिलेबस को कवर कीजिए, टॉपिक वाइज कीजिए। एक चीज़ से पढ़ने के बाद में उसको आप उस टॉपिक को है वो गूगल से जा कर के सर्च कीजिए, नेट पर जा कर के पढ़िए, अपने अपने तरीके से जो विचार आपके मन में आते हैं कि इस क्वेश्चन को ऐसे भी बन सकता है ना, जिस दिन ये चीज़ें आपके मन में आने लगे, सोचिए कि आप उस चीज़ के बारे में बहुत सीरियस होते जा रहे हो और आप उस चीज़ को बारीकी से समझते हुए जा रहे हैं। तो ये गलती कभी मत करना कि आप हवा में उड़ने लगो, एक एक चीज़ को बारीकी से लेकर के चलना। उम्मीद है मैंने सारी की सारी चीज़ें जो कवर की है वो आपको समझ में आई होगी। जो आपका डर है वो भी आपका डर दूर होगा। बस आप ये मान करके चलिए कि हम अभी तक ज़्यादा जो कंपटीशन है ना वो 80 से 1 लाख के बीच में 80,000 मान करके चलिए। 80,000 में से यार आप ये मान के चलिए अगर वो दो गुना लोगों को भी डीवी के लिए पास करते हैं, ध्यान से समझ लीजिएगा, तो आपको उसमें तो कम से कम आना है 20,000 में तो आपको आना है और ज़्यादा हाई कट ऑफ नहीं जाएगी। आप ये मत सोचिएगा कि हाई कट ऑफ जाएगी तो मैं गलतियाँ करके आऊँ एग्जाम में, ऐसा कुछ नहीं करना। वो बाकी चीज़ें मैं आपको और अपडेट कर दूंगा, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे इसको लेकर के आपको अपडेट मिलती रहे। लेकिन आपको पढ़ाई अभी ऐसे करनी है कि मुझे पेपर ज़्यादा से ज़्यादा अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी है। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आगे ऐसी इन्फॉर्मेशन मैं लेके आता रहूँगा। अभी के लिए इजाज़त दीजिए और राजस्थान जीके से रिलेटेड फ्री क्लासेज आपको यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल हो जाएगी। अभी के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।